विकास कंड सितार गंज में पंचयाद चुनाव को लेकर खबर हन्रेट की टीम शक्ति फार्म शेत्र में पहुँची और ग्राम पंचयाद वेकुंट पूर से प्रधान पद प्रत्याशी राकेश कुमार मंदल से उप्चुनाव को लेकर खास बात चित की वहीं प्रधान पद प्रत्याशी ने अपनी ग्राम पंचयाद के बारे में बताते हुए कहा कि अगर पंचयाद की जनता अपना प्रधान चुन कर लाती हैं तो हम एक ग्राम पंचयाद को अलग पहचान देते हुए प्रत्यक पात्र परिवार को सरकार की यूजनाव कल आप प्रभाव जो फैमिली है जो फोटो इस्टेट हो गया फोटो खीचने की वह नहीं मतलब पैसा नहीं होते तो ग्राम प्रधान की और से वह शुविदा हमें प्रधानपत के प्रत्याशी है वह खाशकर वीजबी के ही उमीदवार है उनको यह समझना चाहिए और अब तक वीजबी का शार्शन अच्छा ही चला है तो मैं यह कहना चाहता हूं कि यह सबके भी अच्छे तरीके से अब तक हो जाना चाहिए था यह कई वर्सों से देख र जाते हैं बारिस के मौशन में इसमें चलने की वो नहीं होता है ठीक है बहुत बहुत धन्यवाद आपका जो यह टीबी हंड्रेड है चनल के माध्धम से मेरा लाइब प्रसारन लिया जा रहा है तो मैं आप लोग का धन्यवाद करना चाहता हूं जो आप लाइब ले रहे और करता हूं और मैं यह प्रधान पद के उमिद्वार के रूप में पहले लणना लेनी चाहरा था तो कुछ लोग मेरे को जवस्ती बोले कि हां आप लड़िये आप पापा को भी बोले कि आप शक्षम है इस योग्य है तो पापा का कुछ दिक्कत के कारण पापा टिकट नही मैं इमली इस पर भारी मतों से भारी वोटों का वह करें और विजय बनाएं और मैं कि मैं यह कहना चाहता हूं जैसे हमारे जो बैकनपूर छेत्र हैं इसमें विभिनयों प्रकार के समझ्या है समझ्या जैसे हमारे सेक्रेटरी शाप जो शक्ति फारम नो नमबर में बैठते है तो मैं यह कहना चाहता हूँ कि यह जो सेक्रेटरी शाप नो नमबर में ना बैठ कर हमारे ग्राम बैकंट पूर में बैठे हर अपते कम से कम एक दिन नहीं दो दो दिन बैठे जिससे हर बैक् कि हमारे ही बैकंट पूर में उपस्ति हो हर हबते में दो दिन और यह कहना चाहता हूं कि मैं अगर लुए ब Juicy के बदान मनता हूं तो एक बात मेया यह विए ह कि हर संसाश में अपट करूं गा जिस मेटिंग में यह होगा कि जैसे पेंशियन हो गया इंद्राबास हो गया और भी विभिन्य परकार के समझ्षा जैसे राशन कार्ड में नाम चड़ाना जो भी कारे है उस कारे को शबलता प्रबग किया जाएगा जैसा कि इसमें बहुत सारे कमिया है जो पिछले यह जैसे बहुत है जैसे इंद्राबास में मैंने सुना है बहुत लोगों से पैसा ले रखा है कोई-कोई पुर्वपरदान बगारा तो मैं नाम नहीं लेना चाहता हूं और मेरे कानों कान आया यह खबर तो यह सब को सुधा करना है और बहुत कुछ कमिया जो है उसे हमें दूर करना है मैं दिशाए ही दूंगा कि हर जैसे 15 दिन में एक बार हमारे बैकंट पूर जो पंचायद छेतर है तो पंचायद जो भवन है वहां पे हर 15 दिन में में मेटिंग का आजन करेंगे हम और उसके ओपरां जैसे मनोज हलदार के रिपो